प्यारे विद्यार क्यों चोटे बाईयों वेनों मिशन इस्टूल प्यागराज में आपका बहुत स्वागत है एवनेंदन है देखिए उत्रप्रदीश पुलिस की परिच्छा का अंतिम चलन चलवाया है आज 31 तारीक है और अबात्री पेपर कंड़क्ट होना जा रहा है इस समय डिसाइडिंग फैक्टर बहुत बड़ा जीएस का पॉर्शन हो गया है कि जीएस के कुष्ण नॉर्मली वैसे आ रहे हैं जो परिच्छाओं में शरी सर्व से पूछे आते हैं लोगा सब्सक्राइब पूछे गए इस तरह कि प्रस्ण ज्यादा परिच्छाओं में पा इतने वर्सों के एजन के वास सीखने समझने के वाद कुष्ध में आया किसे क्या होना चाहिए उसके आधार पर पर एक हमारी पीप निससरा का क्या होना चाहिए फाइनल सेलेक्शन के लिए और रनिंग के लिए दोना बात अपर ध्यान दीज़ेगा पहले बिताथ ही जंगल के लिए पेपर चुकी वीजिनिंग और मैट्स का बहुत इजी आया है कि एक अच्छा पूर्शन 75 पूर्शन तक बहुत सारी दिक्कतों का बिद्यार्थां को सामना नहीं करना पड़ा हिंजी कारी पेपर एक मार्मल पेपर ही है बहुत तफ नहीं है इसलिए हिंदे में उसे बेनिफिट मिला तो इस बज़े से उसकी मार्किंग उपर जाने की OBC, EWS और Female Candidates की जो मेरिट है वो जाना चाहिए 105 से 110 के बीच में जिन बच्चों का 105 से 110 के बीचे पेपर सही है वो हर हाल में सेलेक्ट हो जाएंगे रही जो मैं इस क्राइटिया बता रहा हूं यह 100% सेलेक्शन वाला क्राइटिया है यह रेनिंग के बाद जो मेरिट बने सब्सक्राइब का असक्ट के बाद कि बात करते हैं तो हन्टर और हमें सेलेक्ट हो जाएगा और स्थी केटगरी की बात करते हैं तो 95 से 100 के बीचे विचे थे पो लुट सेलेक्ट हो जाएंगे अब स्थी तो बहुत सीरिसने से परणाम भी को सकाराथमन नहीं आए और उसकी बच्चों कोस्ट भी देखना पड़ा फिलाल मैं बात कर रहा था कि जो सामानता विद्याथी दिख रहे हैं जो इसे और भी चर्चाए हो रही हैं बोले ही क्या रहे हैं कि सर मेरा जन्रल काटेगरी हैं जो 105 नंबर तक करके आए हैं इन्हें ज़रूर रनिंग के लिए मौका मिलेगा जो ओबी सी एड़ू एस और फिमल कैंडिडेट्स हैं अगर वो हंड्रेट के असपास हैं तो उन्हें भी रनिंग का मौका मिलेगा इसी पतास से SC और ST काटेगरी में जो 95 मार्स तक जो SC कंडिडेट्स हैं उन्हें हर हाल में रनिंग का मौका मिलेगा और 85 तक जो ST कंडिडेट्स हैं उन्हें ही फायदा होगा उन्हें भी रनिंग का मौका मिलेगा अब दिखी कहना जो है वो बात ध्यान देने की है समझने की है कि ऐसा हो सकता है कि normalization का effect हो क्योंकि normalization में आपके paper को भी देखा जाता है और normal जब हम करते हैं अंकों को या हम उसको equivalent लेकर कर आते हैं तो इस दौरान paper की position को देखा जाता है और उस आधार पर हो सकता है कि आपक कि बच्ची भी फाइनल सेलेक्ट हो जाएं तो जिन बच्चों का ये पटाफ है उन बच्चों की इस्तिती position अच्छी हो सकती है और उनको समझने की जरूबात है यानि जो इस रेंज में आ रहे हैं वो अपने आपको running के लिए तयार कर लें वह दिमाग में रखें कि मुझ सब्सक्राइब को जो आपके भागे में लिखा है जो होना है वो अब आपको मिलेगा लेकिन कर्म आप कर चुके हो कर्म मिर्धारित करता है भागी को तो जो आपने जा रहा है तो ये पोजिशन जिन बच्चों की है वो running के लिए अपने आपको फिट रखें अनावस्यक की सब्सक्राइब के लिए अपने आपको बोड़ी को फिट रखें ताकि कि किसी आगे की प्रक्रिया में कोई बाधा ना आ सके तो ये एक बस्तिस्थी जो मेरे समझ में आती है मैंने आपको बताई है उससर करें आप इसमें हों और आप सफल हो जाए ताकि आगे जीवन पर साथ जैहिंद एक नई बात और इंपॉर्टेंट है कि आगे वाले समय में चालिस हजार वैकंसी के लिए योगी सरकार में कहा है तो जो बच्चे नए हैं जो भी पास आउट हो रहे हैं और जो आहरता धारन करते हैं उन्हों को पतकार लग जाना चाहिए और जो बच्चे परिछाएं देतर के भी आए हैं अगर वो इस कटाफ से उपर चल रहे हैं या इस रेंज में हैं तो बच्चे कुछ कम कर पाएं हैं उन्हें अपने आपको बनाए रखना है और जो कर चुके हैं उनका अच्छा हुआ है वो भी रणिंग की तैयारी करें मिशन में छह तारी कर सकते हैं और आगेगी प्रक्रिया में सामेल हो सकते हैं अपना बहुत ख्याल रखें जाए हिंद्च और भारत